दोस्तों, आपने ये रोज क्वार्ट्ज स्फीयर बहुत जगह पर रखा हुआ देखा होगा, किसी के घर में, किसी के ऑफिस में या वर्क प्लेस पे रोज क्वार्ट्ज स्फीयर को आपने देखा होगा। तो ये क्यों रखा, रखा जाता है उसके बारे में हम जानते हैं। हमें पता है कि रोज क्वार्ट्ज वह अनकंडीशनल लव के लिए, कंपेशन के लिए, अपनी फीलिंग्स को प्रमोट करने के लिए, लव और हार्मनी लाने के लिए प्रसिद्ध है, वह हमें पता है। तो यह इसीलिए ही सब जगह रखा जाता है। वह हमारे इमोशनल बैलेंस, हीलिंग को बैलेंस करता है, स्ट्रेस को रिड्यूस करता है और हमारे हार्ट चक्र को बैलेंस करता है। इसकी कामिंग एनर्जी हमारे इमोशंस को स्मूथ करके हमारा स्ट्रेस रिड्यूस करती है। वह हमारी रिलेशनशिप को भी अच्छी तरह से स्ट्रेंथन करती है और एक दूसरे को समझने में कम्युनिकेशन गैप है उसको कम करने में भी मदद करता है। हमें सेल्फ लव और कॉन्फिडेंस लाने के लिए भी रोज क्वार्ट्ज का हम उपयोग करते हैं। वह हमें एक अलग सा कॉन्फिडेंस हमारे में पैदा करने के लिए हेल्प करता है। क्षमा याचन को, को प्रोत्साहित करता है, यानी कि हमारे में फॉरगिवनेस करने की क्षमता को बढ़ावा देता है। कहा जाता है कि रोज क्वार्ट्ज असमर्थन को मुक्त करने में और क्षमा को बढ़ावा देने में मदद करता है। हम दूसरों को प्रति और अपने आप के प्रति क्षमा करने के लिए योग्य बन जाते हैं। हमारी ऊर्जा को संतुलित करता है। कहा जाता है इसकी गोलाकार आकृति से माना जाता है कि सभी दिशाओं में ऊर्जा को समान रूप से छोड़ता है, संतुलित करता है और समरसता बढ़ाने में हमें मदद करता है। रोज क्वार्ट्ज से निकलती हुई सकारात्मक ऊर्जा से अच्छी नींद लाने में भी हमें मदद रूप होता है। यह कहा जाता है ध्यान और आध्यात्मिकता बढ़ाने के लिए भी रोज क्वार्ट्ज स्फीयर का हम उपयोग कर सकते हैं, क्योंकि ध्यान और आध्यात्मिक के विकास के लिए उसका उपयोग करने से हम उच्च चेतना से जुड़ने और आध्यात्मिक विकास को प्रोत्साहित करने में उपयोग कर सकते हैं। वह हमारे मोटा फिजिकल गुणों को के बावजूद उसकी सुंदर गुलाबी रंग हमारे घर और आसपास के वातावरण को बहुत ही प्रसन्न रखता है। कहा जाता है कि रोज क्वार्ट्ज मानसिक और भावनात्मक फ़ायदा में महत्व रूप बजाता है। इनके प्रभावों से मूल रूप से व्यक्तिगत विकास किया जा सकता है।
इनके
प्रभाव से मूल रूप से व्यक्तिगत विश्वास और अनुभवात्मक सकारात्मक पर आधारित है। क्रिस्टल हीलिंग को खुले मन से और स्वस्थ संदेह के साथ अग्रसर करना बहुत महत्वपूर्ण है। जानकारी रखते हुए कि रोज क्वार्ट्ज की असली शक्ति के रूप में प्रतिसंकल्प प्रतीक और स्वास्थ्य और स्व प्यार की याद दिलाने में हो सकती है। फिर भी लोग मानते हैं कि रोज क्वार्ट्ज का लाभ वास्तव में आदर्शनीय हो सकता है। धन्यवाद मुझे सुनने के लिए। और यदि आपको यह मेरी जानकारी अच्छी लगी हो तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। मुझे सुनने के लिए धन्यवाद। Thank you.